हाय डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप अच्छे होंगे। आज नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। मेरे साथ में Mirza है, मेरा नया बेबी और आप सबका फेवरेट। आज मैं एक बहुत बढ़िया सा इंपॉर्टेंट सा ब्लॉग बनाने वाला हूँ Mirza के साथ में। जैसे मेरी आपसे कमिटमेंट थी कि Mirza के लाइफस्टाइल के लिए जो भी हम जो कुछ भी करते हैं इसके लाइफस्टाइल के बारे में, वो सब चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हम इसे कैसे पाल रहे हैं, कैसे केयर कर रहे हैं। मैं Baadal Bhandaari हूँ और मैं पिछले 26 साल से Dogs ब्रीड कर रहा हूँ और मैं बिहेवियरिस्ट हूँ Dogs के लिए। आपके डॉग की अगर कुछ भी प्रॉब्लम है, 99% उसकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन, चाहे वो उसके Behaviour से है, ग्रोथ से है, एलर्जी से है या किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरा ये वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Mirza के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सी Diet बनाने जा रहा हूँ जो कि सिर्फ 2-3 मिनट में बन जाएगी और आपको ये बहुत पसंद आएगी, आपके Dogs को भी बहुत पसंद आएगी। खास करके तब अगर आपके Dogs छोटे हैं ना, जो आपके पास Puppies हैं, उनमें उनको बहुत पसंद आएगी। अडल्ट डॉग भी इसे बहुत पसंद करते हैं। टेस्ट डेवलप करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपने ये रेसिपी ट्राई की घर में और इसका क्या रिस्पॉन्स मिला, आपके डॉग ने खाया या नहीं खाया, और आप किस टॉपिक पे वीडियो और देखना चाहते हैं कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को कंटिन्यू कर रहे हैं, Mirza बोलो कंटिन्यू कर रहे हैं, चलो आओ चले खाना बनाएंगे। डियर फ्रेंड्स, मेरे हाथ में है पंपकिन कद्दू, छोटा सा एक पीस लिया उसका। इसको मैं बेसिकली कद्दूकस कर रहा हूँ और आप एक चीज़ को देखिएगा, इसको ये बारीक वाली चीज़ें हैं, मैं बारीक वाली में नहीं कर रहा हूँ, मोटे वाले में कर रहा हूँ, बिकॉज वो थोड़ा सा थिक भी रहेगा और बिल्कुल, अ, जो होता है ना बिल्कुल बारीक वाला हो जाए, जो बिल्कुल मिक्स हो जाए, उस तरह से नहीं बना रहा हूँ। मेरा ख्याल में ये 2-3 रुपए का, ये मैंने 2 रुपए के करीब का ये डाल दिया इसके बीच में, राइट। पंपकिन डाल दिया। पंपकिन से क्या होने वाला है, ऑफ कोर्स ये Mirza भाई साहब नीचे घूम रहे हैं, इसको खुशबू आना शुरू हो गया है। पंपकिन से ये होने वाला है कि इसको बहुत पौष्टिक रहेगा ये, इसके लिए फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स है। और इसमें मैं डालने वाला हूँ धनिया थोड़ा सा, अगर आप देखेंगे तो इतना सा धनिया बहुत है इसके लिए। इसको मैंने इस तरह से कर लिया, फ्रेश धनिया है, धो लिया मैंने पहले, और इसको मैं बारीक बारीक चॉप कर दूंगा। चॉप इसलिए कर रहा हूँ ताकि इसको कोई बड़ा पत्ता ना आए, इसके गले में फंसे नहीं। कई बार होता है हम लोग ना बड़े पीसेस, बड़े चंक्स डाल देते हैं, तो हमें ये चीज़ जब रेसिपी हमने कभी भी तैयार करनी है, कुछ भी खाना तैयार करना है, हमें इस चीज़ को ध्यान में रख के करना है कि जो हमारा फर बेबी है वो कितनी एज का है जिसको हम ये देने वाले हैं, राइट। ये मेरे पास आ गया धनिया, पंपकिन आ गया और ये आ गई कैरेट। कैरेट को भी मैं मोटे वाली साइड से ही थोड़ा सा मैं कद्दूकस कर रहा हूँ इसको। ये देखिए, ये अगेन फाइबर भी है और स्किन के लिए बहुत अच्छी है। अगर मैं कैरेट की बात करूंगा ना तो ये 25% ऑफ कैरेट डाला है। तो डियर फ्रेंड्स, मैंने एक पैन लिया है, इसके बीच में एग डाल रहा हूँ और ये जो है ये देसी वाला एग है। अगर आप देखेंगे तो इसकी जो इसका योक है वो काफ़ी डार्क है। ये इसकी एक प्रॉपर डाइट बता रहा हूँ आपको, Mirza की एक डाइट शेयर कर रहा हूँ आपके साथ में कि हम इसे कैसे पाल रहे हैं, क्या दे रहे हैं खाने को। ये चीज़ हो गई। और इसको मैं बीट करने वाला हूँ, बीटर ले लिया। Mirza भाई साहब के वो देखो, Mirza को भी लो बीच में देखना, बुरे हालात हो रहे हैं, कहता दे दो यार पापा ना, ऐसे नहीं करना होता, मुझे तो भूख लग रही है। डियर फ्रेंड्स, ये Mirza भाई साहब जो है ना बहुत पेशेंस रखते हैं, अदरवाइज अगर कोई और होता बच्चा तो अभी तक चिल्लाने लग जाता है। मैंने सारी की सारी चीज़ें बीट करी हैं और इसके बीच में डाल दिया। ये जो सारे का सारा मैंने चॉप किया था सारा मटेरियल मिक्स कर दिया। कुछ नमक वमक कुछ नहीं डाल रहा हूँ, ज़रूरत ही नहीं है। और अब मैंने इसको स्पून के साथ में मिक्स कर लिया सारे के सारे को, राइट जी। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं डाली मैंने जो हम कच्चा नहीं दे सकते हैं डॉग को खाने के लिए। लाइक पंपकिन भी हम सैलड के तौर पे दे सकते हैं, कैरेट तो हम देते ही हैं। ये एक अच्छा सा हेल्दी सा बन गया, राइट। अब मुझे ये करना क्या है, ये मैंने नॉन स्टिक पैन ले रखा है, इस, इसको मैंने फ्लेम पे कर दिया है। आप ऑलिव ऑयल वगैरह कुछ भी ले सकते हैं, एक मतलब लेस देन आप ये कह लीजिए इतना सा मैंने इसमें डाल दिया है। कुछ ऑयल वगैरह भी आप डाल सकते हैं। और ये जो चीज़ है ये नॉन स्टिक पैन में हम कुछ नहीं डालेंगे तो भी वो चल जाएगा। और ये जो है मैंने इस पर डाल दिया, राइट। और इसको मैंने, आप ये देखिए, ये जो है, ये देखिए, ये मैंने कर दिया, मैंने फुल फ्लेम पे किया हुआ इसको। ये अच्छे से पूरा फैला दिया मैंने ताकि अच्छे से पक जाए सारे का सारा। इसमें दो बॉइल्ड एग, दो एग डाले थे, रॉ एग डाले थे, उसको हमने बीट किया था। Mirza भाई साहब के लिए कुछ बनता है तो वो ज़्यादातर इसके पापा बनाते हैं, यानी मैं बनाता हूँ, इसकी मम्मा नहीं बनाती। अब देखिए इसको मैं भुर्जी टाइप कर दे रहा हूँ, राइट। इसको पकने देना है हमने थोड़ा सा और इसको भुर्जी टाइप कर देंगे। और ये इसके लिए one of the healthiest diet है। इससे इसकी टम्मी भी भर जाएगी, इसको यमी भी लगेगा, हेल्दी भी, पौष्टिक भी। ये देखिए ये रेडी होना शुरू हो गया। मुश्किल से दो से तीन मिनट लगेंगे इसको अच्छे से पकने में। इसको आप भुर्जी टाइप कर सकते हैं, भुजिया टाइप, लेकिन उससे पहले एक बारी अगर हम फैला लेंगे पैन में तो उसका बेनिफिट ये होगा कि सारे का सारे को अच्छे से जो हीट लगनी है वो अच्छे से लग जाएगी, कुछ भी कच्चा नहीं रहेगा। मैं हमेशा बताता हूँ डॉग को raw egg, raw meat, raw chicken वगैरह नहीं देना, खास करके एशियन कंट्रीज़ में जब आप रहते हैं, बिकॉज यहाँ पे क्वालिटी कंट्रोल उतना ज़्यादा नहीं है नॉन वेज वगैरह पे। अदरवाइज़ अगर हम अब्रॉड बाहर की बात करें यूरोपियन कंट्रीज़ वगैरह की, तो वहाँ पे तो नॉन वेज वगैरह का, लेकिन क्वालिटी कंट्रोल बहुत अच्छा है, इसलिए वो लोग नॉन वेज रॉ भी देते हैं, राइट। सो डियर फ्रेंड, ये देखिए ये भुर्जी टाइप रेडी हो गया, जैसे हम पनीर की भुर्जी बनाते हैं कुछ भी, लेकिन इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, इसमें मैंने ये ग्रीन वेजिटेबल्स ऐड कर दी, जिसकी वजह से इसकी पौष्टिकता जो है ना वो बहुत बढ़िया वाली हो गई है। और Mirza भाई साहब को देखो बैठे हैं जनाब, उसको पता है कि ये मुझे मिलने वाला है खाना, तो मैंने ही है, पापा रोज़ बनाते हैं मेरे लिए और आज भी मुझे ही को मिलेगा, क्योंकि पैब्लो भाई साहब जो है वो शोरूम पे हैं इस समय, वरना ये दोनों में कंपटीशन हो रहा था कि किसको मिलेगा। अब इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे, और एग का प्लस पॉइंट ये है कि दो तीन मिनट में ये पाँच मिनट में मैक्सिमम ठंडा हो जाएगा अगर आप इसे फ़ैन के नीचे रखते हैं। और हम इसे सर्व करेंगे, मैं खाना खिलाते हुए भी दिखाऊंगा। ये एक इसका हेल्दी सा पूरा का पूरा हेल्दी फूड रेडी हो गया Mirza का, जो कि अगर आपने नॉर्मल एग यूज़ किया तो फाइव रुपी का एग है और टेन रुपी के एग्स हो गए, और ग्रीन वेजिटेबल्स और लटरम बटर मिला के मैक्सिमम फिफ्टीन रुपी। अगर देसी अंडे यूज़ किया तो maximum twenty five rupee. Dear friends, ये जो मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर की है ना, ये ईजीएस्ट है। घर में एक छोटा बच्चा होगा ना दस साल का, वो भी बना सकता है, बुजुर्ग हैं वो भी बना सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत हेल्दी है हमारे डॉग के लिए, कोई पेस्टिसाइड्स नहीं है, कोई केमिकल्स नहीं है, कोई इसमें प्रिजर्वेटिव्स नहीं है, बिल्कुल फ्रेश फूड है और हेल्दीएस्ट फूड है। आप ये देखिए, Mirza को हम नो की कमांड दे रहे हैं, कितनी अच्छे से वो नो की कमांड में बैठा है। अभी देखिए बड़े मज़े से बैठा है, पेशेंस लेके बैठा है, उसे पता है कि खाना बनाया पापा ने और मुझे को मिलना है। हाँ जी देखो, बोलने, मेरा बेटा बोलने भी लग गया है। सो ये खाना अब मैं इसको सर्व कर रहा हूँ, करने लगा हूँ ऑलमोस्ट, बिकॉज फ़ैन ऑन किया है मैंने ताकि ये जल्दी खत्म हो जाए, ठंडा हो जाए। हाँ बेबी, आप ही के लिए, आपके लिए, आपको खाना खिलाते हुए दिखाएंगे हम हम आपके साथ बहुत सारे वीडियो बनाएंगे। इधर आ जा मेरे गुगलू। सो डियर फ्रेंड्स, ये खाना रेडी हो गया है और मैं Mirza भाई साहब की बाउल में डाल रहा हूँ इसको, और वो रिक्वेस्ट कर रहा है कभी कैमरे वाले भैया से और कभी मेरे से कि पापा जल्दी दे दो, भैया जल्दी दे दो, अब मेरे से रहा नहीं जा रहा, भूख का टाइम हो गया, खाने का टाइम हो गया, और मैं इसे सर्व कर रहा हूँ। अब ये देखिए, पहले तो देखने में देखिए कितना सुंदर बना है, बहुत सुंदर बना है, डिलीशियस और हेल्दी। ये देखो जी, ये जनाब हमारे Mirza साहब, जो लोग बोलते हैं ना हमारा डॉग सब्जी नहीं खाता भैया, हमारा डॉग ये नहीं खाता, हमारे, हमारा डॉग डॉग फूड के अलावा कुछ नहीं खाता, या दूध रोटी के अलावा कुछ नहीं खाता, या नॉन चिकन के अलावा कुछ नहीं खाता, उन लोगों ने ट्राई नहीं की ये सारी की सारी रेसिपीज। बहुत सारी चीज़ें हैं जो Mirza के साथ में मैं शेयर करने वाला हूँ आप सबके साथ में, क्योंकि मैं कैसे पालता हूँ अपने पर्सनल पेट को, आपको वो मैं बताऊंगा। ये देखो, मैंने बोला था ना कि जब बच्चे को बहुत टेस्टी लगता है ना खाना, वो फटाफट से खाता है जल्दबाजी में और खूब सारा खाना नीचे गिराता है।
ऑब्वियस सी बात है, जो फ्लोर है वो गंदा है, चाहे कोई भी कुछ भी हो, आपने झाड़ू पोछा भी किया होगा फिर भी, तो इसका जो खाना है वो वेस्ट ना हो, इसलिए नीचे मैंने आज अखबार भी रखी है। मैंने इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, खाओ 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 खाओ, गुड बॉय। और कोशिश हमेशा करना सर के ऊपर हाथ फेरना जब वो खाना खा रहा है, उसको अच्छा भी फील होगा और उसको पसंद भी आएगा खाना खाना, और उसको एक हैबिट, एक परमिशन देगा आपको कि आप खाना खाते हुए मुझे टच कर सकते हैं। और वो मैटर नहीं करता कि आपके घर का छोटा बच्चा है, आप बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, सीनियर सिटीज़न हैं, या आपके कोई हेल्पर हैं, जो भी हो वो आपके, देखिए अनकट वीडियो है, इसमें मज़े से Mirza भाई साहब ने पूरे का पूरा खाना खाया है। और ये जो वीडियो बनाया, बनाने का मकसद था, मेरे एक्चुअली राइट लेग पे चोट लगी हुई है, मैं फोल्ड नहीं कर सकता। ये वीडियो बनाने का ना एक मकसद था कि बहुत सारे लोग जो नया पेट लेके आए हैं, छोटे बच्चे हैं जिनके घर में, वो कहते हैं भैया हम कैसे खिलाएं, क्या खिलाएं, हमें पता नहीं चल रहा अपने डॉग को खाना खिलाने के लिए। तो मैंने एक ये रेसिपी शेयर की आपके साथ में जो डॉग फूड के अलावा हम दे सकते हैं और बहुत हेल्दी है, पौष्टिक है और फ्रेश है। इस तरह के और भी ब्लॉग्स हम Mirza के साथ में बनाते रहेंगे। Mirza को कैसे डेवलप कर रहे हैं, इसकी हैबिट्स कैसे डेवलप कर रहे हैं, इसको कमांड्स कैसे दे रहे हैं, इसकी Grooming कैसे करते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत सारा इंजॉयमेंट होने वाला है और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। नॉलेज, फन और इन्फॉर्मेशन तीनों चीज़ों का इकट्ठा कॉम्बिनेशन रहेगा Mirza के videos. Thank you so much. I hope ये जो वीडियो पसंद आया होगा आपको, जो मैंने बनाया। अगर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपने ये रेसिपी अपने डॉग के लिए ट्राई की या नहीं की, और ट्राई की तो आपके डॉग ने कितने शौक से उसे खाया। साइन दिया करेंगे मुझ पे, आप पे, सारी दुनिया के फर बेबीज़ पे, मेरे इस Mirza पे, ये जो भैया कैमरा पे बैठे हैं इन पे, आपके फर बेबीज़ पे। Thank you so much, love you all, bye bye, God bless.